Which is best gaming laptop under 50,000 in 2023? यार इस क्वेश्चन का आंसर सबके लिए अलग अलग है। जो लैपटॉप आपके नीड को फुलफिल करे वही आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए। लाइक अगर आपको एडिटिंग के लिए लैपटॉप चाहिए then 50 से 55,000 रुपए के आसपास 12 जनरेशन चिपसेट वाला लैपटॉप भी आपको मिलता है, वो आपको कंसिडर करना है। अगर आप गेमर हो, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड लैपटॉप चाहिए आपको, CPU में आप कॉम्प्रोमाइज कर लोगे बट आपको GPU चाहिए तगड़ा, then 50,000 के आसपास आपको RX 5500M GPU वाला लैपटॉप लेने हैं। सभी की बात करने वाला है दोस्तों। इन this video मैं आपको 5 बेस्ट परफॉर्मेंस ओरिएंटेड लैपटॉप्स के ऑप्शंस बताने वाला हूँ जो कि आपको 50 से 55,000 रुपए के आसपास कंसिडर करने चाहिए। एंड अब लिस्ट शुरू करते हैं एक gaming cum office cum gaming laptop से। दोस्तों Lenovo का ideapad gaming 3 है लिस्ट का पांचवा लैपटॉप। ये लैपटॉप यार एक कॉम्बो है, ना तो इस लैपटॉप पे आपको प्रॉपर गेमिंग लुक्स मिलते हैं और ना ही ऑफिस लुक्स वाला लैपटॉप है। Thin laptop and gaming laptop दोनों का kind of combo look Lenovo ideapad gaming 3 आपको ऑफर करता है। लुक्स भले ही कंबाइंड हो बट परफॉर्मेंस इस लैपटॉप की प्रॉपर गेमिंग वाली है। 50,000 के आसपास में मिलने वाला best chipset that is Ryzen 5 5600H chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। 8 GB की सिंगल चैनल रैम है और रैम को आप 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हो। 512 GB की आपको मिलती है SSD। SSD इस लैपटॉप में सैडली अपग्रेडेबल नहीं है बट आप 2 TB तक की HDD इस लैपटॉप में रेट्रोफिट कर सकते हो। इस लैपटॉप में आपको GTX 1650 GPU मिलता है। 15.6 इंचेस का फुल HD एक प्रॉपर IPS panel display वाला लैपटॉप है। रिफ्रेश रेट आपको 120 Hz की मिलती है। एडिशनली इस लैपटॉप में आपको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन मिलती है। मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन आप इतना समझो कि आपका मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड लैपटॉप ज्यादा रफ एंड टफ है। यार ओवरऑल एक काफी अच्छा लैपटॉप है बट मेरे हिसाब से दो कमियां हैं। सबसे पहली तो है लुक्स की, अब वो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है बट मेरे हिसाब से यार एक गेमिंग लैपटॉप में गेमिंग लुक्स तो मिलने चाहिए। एंड दूसरी एक माइनर कमी है रिफ्रेश रेट की। 120 Hz की आपको रिफ्रेश रेट मिलती है एंड इस प्राइस में आराम से 144 Hz refresh rate वाले गेमिंग लैपटॉप्स अवेलेबल है। बट यार ये सही में नेट पिकिंग है। ओवरऑल ideapad gaming का ये वेरिएंट 50,000 के आसपास में एक बहुत ही अच्छा कंसिडरेबल ऑप्शन है। 52 से 53,000 रुपीज का ये लैपटॉप आपको मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, लिस्ट में मैं आपको जितने भी गेमिंग लैपटॉप बता रहा हूँ इन सब की बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, so you can check them out if you are interested. दोस्तों at number 4 we have Acer का Aspire 7। Aspire 7 आपको i5 12th generation chipset offer करता है। It's the most powerful chipset जो कि आप 50 से 55,000 रुपीज की रेंज में एक्सपेक्ट भी कर सकते हो। टू बी स्पेसिफिक आपको i5 1240p chipset मिलता है। लिस्ट के बाकी लैपटॉप्स के चिपसेट से परफॉर्मेंस गैप आप स्क्रीन पर देख सकते हो। यार आपको 12 कोर एंड 16 थ्रेड्स मिलते हैं। इंडीड मल्टीटास्किंग एडिटिंग के लिए this laptop is a steal deal under 55K। बाकी आपको 8 GB की रैम मिलती है, 512 GB की आपको मिलती है NVMe M.2 SSD and 1 TB तक की SSD का भी एक्सपेंशन स्लॉट ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है। वही बेसिक आपको GTX 1650 GPU मिलता है बट TGP 1650 की इस लैपटॉप में थोड़ी कम है, सो आपको गेमिंग परफॉर्मेंस में थोड़ा डिफरेंस मिलेगा। एंड TGP इसलिए कम है because it's a thin laptop. Heat control वगैरह करने के लिए TGP इसमें 1650 की थोड़ी कम है बट इतना कोई ज्यादा अंतर भी नहीं है। 15.6 इंचेस का full HD IPS display Aspire 7 में आपको मिलता है। ये एक 45% NTSC वाला डिस्प्ले है। प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले भी is overall fine. यार ये लैपटॉप गेमर्स के लिए इतना रिकमेंडेड नहीं है। अगर आपको मेनली एडिटिंग करनी है, मल्टीटास्किंग करनी है या आपका ऐसा कुछ काम है जिसमें you want best CPU under 50K, then Aspire 7 with i5 12 gen आपके लिए है। अराउंड 53,000 रुपीज का ये लैपटॉप आपको मिलेगा। दोस्तों लिस्ट का तीसरा लैपटॉप है HP Victus। Build quality ले लो, स्पेक्स ले लो, चाहे आफ्टर सेल सर्विस ले लो, चाहे रीसेल वैल्यू ले लो, विक्टस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से ये सभी चीजें आपको बहुत सही ऑफर करता है। Ryzen 5 5600H chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। 8 GB की रैम है जो कि 32 GB तक अपग्रेडेबल है। 512 GB की आपको मिलती है M.2 SSD and for a change 1650 से बेटर GPU इस लैपटॉप में आपको मिलता है, जो कि है AMD का RX 5500M GPU। हालांकि 1650 एंड 5500M में दोनों में ही आपको 4 GB की GDDR6 VRAM मिलती है। साइड बाय साइड कंपैरिजन देख लो, AMD का GPU 1650 से 5 से 10% तक डेफिनेटली बेटर है। बट यहाँ एक ट्विस्ट आता है, अच्छा GPU देकर इस लैपटॉप में कॉस्ट कटिंग करी है डिस्प्ले में। हालांकि डिस्प्ले कलर एक्यूरेट है, 16.1 इंचेस का आपको full HD IPS panel display मिलता है, बट रिफ्रेश रेट केवल 60 हर्ट्ज की है। And from my side it's a major con. Powerful GPU का मतलब क्या हुआ जब रिफ्रेश रेट ही इतने कम है? अगर आपको रिफ्रेश रेट से इतना काम नहीं है, आपको ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए, साथ ही आप एक एक्सटर्नल मॉनिटर भी लगाने वाले हो, then ये लैपटॉप एक अच्छा ऑप्शन है। HP Victus with RX 5500M आपको 52,000 रुपीज का मिलेगा। दोस्तों जो इकलौती कमी आपको पिछले HP Victus में मिल रही थी, एग्जैक्टली उसी कमी को ये अपकमिंग लैपटॉप फिल करता है। At number 2 we have MSI Bravo and it's a really value for money gaming laptop. Ryzen 5 5600H chipset आपको मिलता है, 8 GB की रैम है, रैम 64 GB तक अपग्रेडेबल है, 512 GB की आपको मिलती है NVMe M.2 SSD, again 1650 से बेटर GPU ये लैपटॉप आपको ऑफर करता है, जो कि है RX 5500M। And इस लैपटॉप के डिस्प्ले में भी कमी नहीं है, 15.6 इंचेस का आपको फुल HD display मिलता है एंड रिफ्रेश रेट भी 144 हर्ट्ज की है। यार स्पेक्स बिल्ड वगैरह सब सही है इस लैपटॉप की, मतलब एक सिंगल कमी भी नहीं है इस लैपटॉप में। बट दिक्कत है अवेलेबिलिटी की। अभी आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो शायद ये लैपटॉप आपको स्टॉक में मिलेगा भी नहीं। एंड इस लैपटॉप की अवेलेबिलिटी का यार बहुत ही बड़ा इशू है। अगर आपको ये लैपटॉप मिलता है 50,000 के आसपास, then definitely you must go with this one. But अगर वही अवेलेबिलिटी का इशू आता है तो आप ये अपकमिंग लैपटॉप प्रेफर करना। At number 1 we have MSI GF63 gaming laptop. AMD के हंगरी पावरफुल CPU के बजाय इंटेल का i5 11400H chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। Ryzen 5 and i5 11 gen में परफॉर्मेंस गैप यार बहुत ही मिनिमल है, लगभग ना के बराबर परफॉर्मेंस गैप है, बट पावर एफिशिएंसी में i5 11400H एक अपर हैंड होल्ड करता है। 8 GB की आपको मिलती है DDR4 RAM, RAM 64 GB तक अपग्रेडेबल है, 512 GB की मिलती है M.2 SSD, 1 TB तक आप SSD भी लगा सकते हो एंड 2 TB तक की HDD का एक्सपेंशन स्लॉट इस लैपटॉप में मौजूद है। यार this laptop is highly upgradable and cost cutting कहीं नहीं करी गई। इस लैपटॉप में आपको 15.6 इंचेस का full HD IPS level display मिलता है एंड रिफ्रेश रेट भी 144 हर्ट्ज की है। ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। 1650 GPU भी आपको मिलता है। इन सब चीजों के साथ MSI की ब्रांड वैल्यू है एंड ये लैपटॉप केवल 1.8 kg का है। एक गेमिंग लैपटॉप के हिसाब से इस लैपटॉप का वेट भी काफी एक्सेप्टेबल है। Overall it's a perfect Intel based laptop जिसे आप 52,000 रुपीज का खरीद सकते हो। सो दोस्तों ये वो सभी गेमिंग लैपटॉप्स हैं जो कि 50,000 के आसपास आपको बेस्ट वैल्यू ऑफर करते हैं। ज्यादा मैं आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं करूंगा। तीन फाइनल रिकमेंडेशन देता हूं मैं आपको। देखो अगर आपका बजट एग्जैक्टली 50,000 रुपए का है, आप 1-2 हजार भी नहीं बढ़ा सकते, then number 5 पे रैंक Lenovo ideapad gaming आप लो if you want a laptop जिसमें आपको CPU काफी पावरफुल चाहिए। Then number 4 पे rank Aspire 7 with 12 generation chipset आपके लिए है। तीसरा अगर आपको परफॉर्मेंस गेमिंग लैपटॉप चाहिए then यार हाईली रिकमेंडेड है आप नंबर 2 पर रैंक MSI Bravo लो।
Bravo में यार एक सिंगल कमी भी नहीं है, बस अवेलेबिलिटी का इशू है। अगर फॉर सम रीजन आपको ब्रेवो नहीं मिल पाता then number 1 पर रैंक MSI का GF63 आप ले सकते हो। इन सभी लैपटॉप्स की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां से easily you can check these out. बाकी अगर बजट बढ़ाने का सोच लिया तो राइट वाली वीडियो पे क्लिक करो। For now that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.